नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे। हाँ, ये discount का आपका क्लास वन है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। इसमें पूरे discount खत्म कर देंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करा देंगे, एक भी क्वेश्चन आपका बचेगा नहीं। सभी स्टूडेंट, नया चैप्टर है दोस्तों ये, आप सभी स्टूडेंट नोट जरूर करिएगा। नोट क्या करना है आप सभी को? Discount यानी छूट या बट्टा। क्लास वन है ये आपका, ध्यान दीजिएगा। अगर दोस्तों आप लाभ और हानि बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़े हैं तो इसमें आपको एक भी परसेंट की समस्या नहीं होगी, क्योंकि ये लाभ और हानि से ही रिलेटेड है, ठीक है। ये Profit & Loss में ही पढ़ाया जाता है, लाभ और हानि के बाद ही इसे पढ़ाया जाता है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, हम आप लोगों को बता रहे हैं कैसे इसमें क्वेश्चन आते हैं, कैसे उनको सॉल्व किया जाता है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। पहला क्वेश्चन देखिए, सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन को पहले एक बार क्या करिए सभी स्टूडेंट पढ़िए। क्वेश्चन है, यदि, ध्यान दीजिए, यदि अंकित मूल्य दो सौ पचास रुपए है और विक्रय मूल्य दो सौ पच्चीस रुपए है तो छूट की दर ज्ञात कीजिए। कितने परसेंट की दोस्तों इसमें छूट मिली, यानी discount. ध्यान दीजिएगा, discount कितने का मिला ये पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों। यहां पे क्या बोल रहे हैं, अंकित मूल्य। अंकित मूल्य मतलब क्या होता है दोस्तों, एमपी, मार्क प्राइस। मतलब ध्यान दीजिएगा, एमपी, यहां पे ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एमपी मतलब मार्क प्राइस क्या है दोस्तों, दो सौ पचास है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, विक्रय मूल्य मतलब दोस्तों सेलिंग प्राइस, ये सब आप सबको पता होगा, बस इसमें एमपी नया जुड़ा है वर्ड, ठीक है। एसपी मतलब सेलिंग प्राइस क्या है दोस्तों, कितना है, दो सौ पच्चीस रुपए है, ठीक है। कितना है दोस्तों, दो सौ पच्चीस रुपए। छूट की दर यानी discount, discount कितना है दोस्तों बताइएगा, discount कितना है यानी छूट कितना दिया गया, दो सौ पचास है, दो सौ पच्चीस रुपए में क्या हो रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। हाँ, दो सौ पचास रुपए मार्क प्राइस है, दो सौ पच्चीस में बेचा जा रहा है, तो छूट कितने का मिलेगा, दो सौ पचास में से एमपी में से एसपी घटाएंगे तो क्या आएगा, discount आएगा, ठीक है। तो दो सौ पचास में से दो सौ पच्चीस घटाएंगे तो पच्चीस, discount कितने का मिला, पच्चीस का मिला। ध्यान दीजिए, यहाँ पे छूट की दर पूछ रहा है। अगर दोस्तों ये पूछता कितने प्रतिशत का छूट मिला तो क्या बोलेंगे दोस्तों, पच्चीस का छूट मिला है। ध्यान दीजिएगा, पच्चीस का छूट मिला है। छूट किस पे मिला है दोस्तों, एमपी पे मिला है। किस एमपी क्या है, दो सौ पचास है, तो पच्चीस बटा क्या होगा दोस्तों, दो सौ पचास और गुने आपका क्या होगा, सौ प्रतिशत में निकालने के लिए। तो पच्चीस दहा में दो सौ पचास, दस दहा में सौ, छूट का जो प्रतिशत होगा दोस्तों वो टेन परसेंट होगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड। Discount पच्चीस रुपए और छूट की प्रतिशत क्या होगी, टेन परसेंट, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। पच्चीस परसेंट नहीं, पच्चीस परसेंट कुछ आंसर दे रहे हैं, पच्चीस परसेंट नहीं, टेन परसेंट का दोस्तों क्या है, discount है। और ध्यान दीजिए, discount का मूल्य रुपए क्या है, ये पच्चीस है।
हाँ परसेंट टेन होगा और छूट पच्चीस होगा। वेरी गुड, बहुत अच्छे। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। तो ऐसे क्या किया जाता है, discount निकाला जाता है। लाभ हानि आप पढ़े हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से। आगे देखिएगा, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है। सिंपल तरीका बता रहा हूं, डायरेक्ट आप अब सॉल्व करेंगे, इसमें ज्यादा सिंपल तरीका नहीं बताने की जरूरत है क्योंकि लाभ हानि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ठीक है, कह रहे हैं किसी रेडियो पर 15% की छूट देने के पश्चात उसकी विक्रय कीमत दो सौ पचपन रुपए हो जाती है, उसकी अंकित कीमत क्या होगी? क्या पूछ रहे हैं दोस्तों? अंकित कीमत मतलब एमपी पूछ रहा है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करेंगे। क्या पूछ रहा है दोस्तों? एमपी पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? अंकित कीमत मतलब मार्क प्राइस पूछ रहा है। और यहाँ पे क्या है, रेडियो पे 15% की छूट, discount का दोस्तों परसेंटेज दिया है। क्या दोस्तों? 15% ये दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। और ध्यान दीजिए 15% छूट देने के बाद दोस्तों क्या हो जाता है, ध्यान दीजिएगा, विक्रय कीमत यानी एसपी दोस्तों क्या हो जाता है बताइएगा। 15% छूट देने के बाद 255 हो रहा है, 255 हो रहा है ना। पूछ क्या रहा है हमसे, मार्क प्राइस पूछ रहा है। ये discount 15% है, ध्यान दीजिए। और एमपी दोस्तों क्या होगा, 100% होगा। ठीक है, तो यहां पे अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। 100% में से क्या करेंगे दोस्तों सभी स्टूडेंट बताइए, माइनस फिफ्टी परसेंट, फिफ्टीन परसेंट यानी 15% क्या करेंगे, घटाएंगे। क्या होगा दोस्तों, 85%। यही 85% क्या होगा दोस्तों, 200, हाँ वेरी गुड, आंसर आप लोगों को सही आ रहा है, 255 के बराबर होगा। यानी 85% क्या होगा दोस्तों, 255 के बराबर। तो आपको बताना क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, आपको बताना है एमपी। एमपी का मतलब दोस्तों 100% का मान बताना है। तो 100% बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा सभी स्टूडेंट, 255, अच्छे से देखिए, 255 बटा क्या होगा पचासी गुने क्या होगा 100। ठीक है, यही तो बताना है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहां पे देखिए पचासी से डायरेक्ट कट जाएगा, आठ तरीके चौबीस, अगर अस्सी गुने तीन करेंगे तो दो सौ चालीस, पांच तीन पंद्रह, तीन बार में ये कट जाएगा, ध्यान दीजिएगा तीन बार में। तीन गुने सौ करेंगे तो दोस्तों क्या होगा, तीन सौ रुपए। ये क्या हुआ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट, ये क्या आया दोस्तों आपका एमपी आया, और यही तीन सौ रुपए क्या होगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का तीन सौ रुपए आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। देखिए इसमें कुछ नहीं करना था, यहां पे पंद्रह परसेंट छूट दिया मतलब पचासी परसेंट, पचासी परसेंट बराबर दो सौ क्या पचपन, अंकित कीमत पूछ रहे हैं, हंड्रेड परसेंट का मान बता देना है, हंड्रेड परसेंट का मान बताएंगे तीन सौ रुपए हो जाएगा। वेरी गुड। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं, एक घड़ी का अंकित मूल्य तीन सौ रुपए है, वह बारह परसेंट की छूट पर बेची जाती है, तो घड़ी का विक्रय मूल्य कितना होगा? क्या बोल रहे हैं दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, घड़ी का विक्रय मूल्य कितना होगा? हाँ देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, इसमें लिखने की कोई बात जरूरत ही नहीं है, लेकिन समझा देते हैं। अंकित मूल्य क्या है दोस्तों? तीन सौ रुपए है, यानी कि एमपी दोस्तों क्या है बताइएगा, एमपी क्या है? तीन सौ रुपए है। बारह परसेंट की छूट, यानी जो discount का दोस्तों परसेंट है वो क्या है? बारह परसेंट। बारह परसेंट है ना discount. अब कह रहे हैं बारह परसेंट की छूट पर बेची जाती है, घड़ी का विक्रय बिक्री मूल्य मतलब बेचने वाला जो मूल्य है वो क्या होगा? तो ध्यान दीजिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, तीन सौ पे क्या करेंगे, एसपी निकालना है ना, ध्यान दीजिए एसपी निकालना है ना, तो एसपी क्या होता है दोस्तों बताइए, ये एमपी पे जो छूट दिया जाएगा, ठीक है, यानी तीन सौ है, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, तीन सौ है, बारह परसेंट की छूट। अब बारह परसेंट की छूट को क्या लिखते हैं बताइए, अठासी परसेंट लिखते हैं, ठीक है, सौ से घटा के लिखिए, छूट है या हानि है क्या करते थे, सौ से सौ से घटा के लिखते थे, लाभ हानि में हम आपको सिखाए। तो तीन सौ गुने क्या करेंगे दोस्तों बताइएगा, अठासी बटा सौ, यही करना है ना। देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, तीन बटे चौबीस का चार हासिल क्या दो, तीन बटे चौबीस और चौबीस दो क्या हो जाएगा छब्बीस। एसपी दोस्तों आपका क्या होगा, एसपी क्या होगा दोस्तों दो सौ चौसठ रुपए। एसपी क्या होगा दो सौ चौसठ रुपए, ध्यान दीजिएगा। तो घड़ी का विक्रय मूल्य क्या होगा दो सौ चौसठ रुपए होगा। हाँ ये रुपए है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, परसेंटेज मत बताने लगिएगा, ये रुपए है और ये आपका आंसर हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है दो सौ चौसठ रुपए, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है दो सौ चौबीस रुपए, आप सभी स्टूडेंट सॉरी दो सौ चौसठ रुपए, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ दो सौ चौसठ होगा, वेरी गुड, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही, हाँ एकदम सही। आप चाहते तो घटा भी सकते थे, लेकिन घटाना नहीं है, डायरेक्ट अट्ठासी परसेंट निकालिए, ये डायरेक्ट सीखिए, ये नहीं कि हम इतना परसेंट निकालेंगे इतना घटाएंगे ऐसे करेंगे, ऐसे नहीं करना है। डायरेक्ट क्या करिए, आप ऐसे करिए, टू सिक्स फोर, वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। तो हमसे पूछ क्या रहा था दोस्तों, एसपी ही पूछ रहा था ना, हमसे एसपी पूछ रहा था, तो ये एसपी क्या आ गया टू सिक्स फोर। क्या आया है दोस्तों ये बताइएगा, एसपी आपका रुपए में आया है, क्या आया है टू सिक्स फोर, दो सौ चौसठ, और यही आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे सभी प्रश्नों को। देखिए, सीखिए, समझिए। ये देखिए चौथा क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन देखिए और साथ में सॉल्व भी आप लोग करेंगे, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी लाभ एवं हानि क्या है दोस्तों पढ़े हुए हैं, ठीक है, और उसी से संबंधित ये भी क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन ये है, श्याम ने कोई वस्तु उसकी मूल कीमत पर बीस परसेंट की छूट पर खरीदी, उसने उसे खरीद मूल्य पर चालीस परसेंट बढ़ाकर बेच दिया। ध्यान दीजिए, नया बिक्री मूल्य मूल कीमत से कितने प्रतिशत अधिक है? क्या कह रहे हैं दोस्तों, श्याम ने कोई वस्तु मूल कीमत पर बीस परसेंट की छूट पर खरीदी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो उसकी मूल कीमत थी, क्या दोस्तों मूल कीमत, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, जो मूल कीमत है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, मूल कीमत मान लेंगे दोस्तों सौ रुपए है, ठीक है? मूल कीमत माना सौ रुपए। बीस परसेंट छूट पे खरीदा है तो कितने में खरीदा है? यानी दोस्तों ध्यान दीजिएगा, उसका जो क्रय मूल्य है, जो सीपी है, जो ये खरीद रहा है, ध्यान दीजिएगा 20 परसेंट छूट पे खरीद रहा है तो 100 का 20 परसेंट क्या होगा? 100 का 20 परसेंट छूट कर लेंगे तो 100 गुने अस्सी बटा सौ, अस्सी परसेंट यानी अस्सी रुपए में। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, कितने रुपए में खरीदा है? अस्सी रुपए में। अब देखिए 20 परसेंट छूट पे खरीदा, उसने खरीद मूल्य पर 40 परसेंट बढ़ा दिया, यानी ध्यान दीजिए 40 परसेंट बढ़ा के बेचा है। इसका एसपी दोस्तों क्या है बताइएगा? ये जो अस्सी रुपए है ना, इस पे क्या किया, 40 परसेंट बढ़ा दिया, मतलब क्या कर दिया, इसका 140 परसेंट कर दिया। ध्यान दीजिएगा, तो पूछ रहा है दोस्तों क्या नया बिक्री मूल्य मूल कीमत से, ये क्या है दोस्तों, नया बिक्री मूल्य है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, जीरो से जीरो कैंसिल, चौदह बटे क्या होगा दोस्तों, 112। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो कह रहा है दोस्तों यहाँ पे नया बिक्री मूल्य मूल कीमत से कितना प्रतिशत अधिक है। पहले मूल कीमत क्या था दोस्तों, 100, अब कितना हो गया 112, तो कितना बढ़ा दिया दोस्तों, 100 पे 12 बढ़ाया तो डायरेक्ट बोलेंगे 12 परसेंट। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 100 पे 12 बढ़ाया तो ध्यान दीजिए 12 बढ़ा किस पे, 100 पे, परसेंट में पूछ रहे तो गुने 100 कर लेंगे, तो 12 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, 12 परसेंट। आप डायरेक्ट यहाँ पे बोल सकते हैं 100 से 112 हो रहा है, 12 परसेंट, वेरी गुड। हाँ हाँ, सौ रुपए पे हो रहा है, यहाँ प्रतिशत में पूछ रहे हैं, कुछ स्टूडेंट बारह रुपए दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा बारह प्रतिशत होगा, सौ पे हो रहा है ना एक बारह, तो बारह रुपए हो रहा है, ऐसे बारह रुपए हो रहा है सौ पे, तो गुने सौ किए, सौ से सौ कैंसिल, बारह परसेंट, वेरी गुड। हाँ एक सौ बारह आंसर नहीं होगा, ये पूछ रहे मूल कीमत, ध्यान दीजिएगा नया जो बिक्री मूल्य है, ध्यान दीजिए नया बिक्री मूल्य क्या है दोस्तों, ये है नया, और मूल कीमत कौन है, ये बोल रहा है नया बिक्री मूल्य मूल कीमत से कितने प्रतिशत अधिक है, 112 दोस्तों 100 से कितना प्रतिशत अधिक है, 12 अधिक है 100 से, ध्यान दीजिए, और बटा 100 गुने 100 12 परसेंट, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 12 परसेंट आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, अच्छे से समझिए, नोट जरूर करिए सभी प्रश्नों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट सभी प्रश्नों को। आइए ये क्वेश्चन देखिए, question number five, question number five देखिएगा, एकदम अच्छे तरीके से देखना है, सभी स्टूडेंट नोट जरूर करेंगे। क्वेश्चन क्या है, किसी वस्तु का मूल्य 30 परसेंट बढ़ाकर उस पर 10 परसेंट और 10 परसेंट के दो क्रमिक बट्टे दिए जाते हैं, अंतिम रूप से वस्तु के मूल्य में परिवर्तन प्रतिशत कितना होगा, कितने परसेंट का परिवर्तन होगा, ये पूछ रहा है। क्वेश्चन समझिए पहले, कॉन्सेप्ट क्लियर करिएगा, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। हाँ समझ में आप सभी को आ रहा है, उम्मीद करते हैं, ठीक है। तो देखिए किसी वस्तु का मूल्य 30 परसेंट बढ़ाकर, ध्यान दीजिए 30 परसेंट बढ़ा दिया गया, पर 10 परसेंट और 10 परसेंट के दो क्रमिक बट्टे दिए जाते हैं। अंतिम रूप से वस्तु के मूल्य में प्रतिशत परिवर्तन कितना है? तो इस प्रश्न में क्या करना है? कुछ करना है इसमें? इसमें कुछ भी नहीं है। डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। हाँ सभी स्टूडेंट आंसर देने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। देखिए, प्रश्न में क्या है? कुछ भी नहीं है। ध्यान दीजिए। प्रश्न क्या कह रहा है? ऐसे लाभ हानि में हम आपको कराए थे, किसी वस्तु का मूल्य 30 परसेंट बढ़ाकर, मान लीजिए दोस्तों सौ रुपए पहले मूल्य था, ठीक है? तो सौ रुपए था तो इस पे क्या किया? 30 परसेंट बढ़ा दिया मतलब 130 कर दिया 130 परसेंट कर दिया। फिर क्या कर रहा है दोस्तों, उस पर 10 परसेंट और 10 परसेंट के दो क्रमिक बट्टे दिए जाते हैं मतलब छूट दिया जाता है। तो 10 परसेंट का बट्टा का मतलब क्या होगा? 90 परसेंट, नब्बे बट्टा सौ। फिर दोस्तों इस पे क्या हो गया? 10 परसेंट का बट्टा, यानी कि नब्बे बटा सौ। समझ रहे हैं ना? यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अब देखिए यहाँ से सौ से सौ कैंसिल, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, सौ से सौ कैंसिल, ठीक है। अब देखिए दो ज़ीरो है, एक दो, तो यहाँ पे एक दो, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों क्या है, एक ज़ीरो है, एक ज़ीरो कैंसिल, ठीक है। अब देखिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे क्या है, तेरह गुने नौ गुने नौ, नौ नौ इक्यासी और बटा में दस है। देखिएगा बटा में क्या है दोस्तों, दस है, यानी कि क्या होगा, तेरह गुने इक्यासी। समझिएगा सभी स्टूडेंट, ये नौ गुने नौ इक्यासी जगह और बटा में क्या है दोस्तों आपका दस है। चलिए कोई नहीं, गुना करते हैं। तेरह एकम तेरह का क्या होगा, तीन हासिल एक, तेरह बटे एक सौ चार और एक एक सौ पांच, एक सौ पांच बटा का क्या है दोस्तों दस, दस से भाग करेंगे तो दाहिने तरफ से एक दशमलव लग जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों बताइएगा, एक सौ पांच दशमलव तीन हो जाएगा। तो कह रहा है दोस्तों क्या, अंतिम रूप से वस्तु के मूल्य में प्रतिशत परिवर्तन या परि, परिवर्तन प्रतिशत पूछ रहा है। पहले दोस्तों क्या था, ये सौ का था, अब ये क्या हो गया दोस्तों, ये करने के बाद यानी तीस परसेंट बढ़ाने के बाद और दस परसेंट दस परसेंट की छूट के बाद एक सौ से क्या हो गया, एक सौ पांच दशमलव तीन हो गया। तो क्या हुआ है दोस्तों, वृद्धि हुआ है। सौ पे कितने का वृद्धि हो रहा है, फाइव पॉइंट थ्री का। तो सौ पे हो रहा है तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं फाइव पॉइंट थ्री परसेंट क्या होगा, वृद्धि होगा। कितने प्रतिशत का, 5.3, ये प्लस में हो रहा है, ठीक है, हाँ 5.3 परसेंट, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 5.3 परसेंट आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, शानदार। हाँ समझिएगा, 100 से क्या आया है, ध्यान दीजिए, हाँ 100 से क्या आया, 105.3, तो बढ़ा कितना 100 पे, 5.3, तो 100 पे बढ़ रहा है तो 5.3 बाई 100 इंटू 100 परसेंटेज करेंगे, 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, 5.3 परसेंट आएगा। आप डायरेक्ट बोल सकते हैं 5.3 परसेंट। हाँ जितने भी स्टूडेंट का 5.3 परसेंट आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, हाँ एकदम सही। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे हैं। देखिए पॉइंट में भी आता है, जरूरी नहीं है कि सभी संख्याएँ कटी जाएँ, दशमलव में भी आता है, ठीक है। तो अच्छे से देखिए, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा, वेरी गुड। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए, अगला क्वेश्चन ये है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, ये है, काफी इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। ऐसे प्रश्न हम आपको पहले भी बताए हैं, अभी बताएंगे तो समझ में आएगा, ध्यान दीजिए। प्रश्न क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। यदि 40 परसेंट तथा 20 परसेंट की दो क्रमिक छूटें दी जाती हैं, ध्यान दीजिए, तो निवल नेट छूट क्या होगा। कहने का मतलब है, पहले क्वेश्चन आप समझिए। क्वेश्चन में दोस्तों ये क्या बोला है, क्वेश्चन में ये बोल रहा है 40 परसेंट तथा 20 परसेंट की दो क्रमिक छूटें दी जाती है। ध्यान दीजिए, एक 40 परसेंट का छूट दिया गया, फिर उसके बाद दोस्तों एक 20 परसेंट की, क्रमिक है ना, 40 परसेंट छूट देने के बाद फिर उसमें 20 परसेंट की छूटें दी जाती है। तो निवल छूट यानी नेट छूट बताना है क्या होगा। कहने का मतलब है 40 और 20 का दोस्तों अगर हम दो छूट ना देके सिर्फ एक ही छूट दे तो छूट कितने प्रतिशत का होगा, ये पूछ रहा है। हाँ, क्या पूछ रहा है, 40 और 20 की हम छूट ना देके सिर्फ एक छूट दे, नेट छूट बोल रहा है, इन दोनों की जगह पे हम एक छूट दे तो क्या होगा, ये ऐसे पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहां पे देखिए सिंपल तरीका बता रहा हूं जो कभी आप भूलेंगे नहीं, ध्यान दीजिएगा। अभी short trick भी बताएंगे, लेकिन पहले ये सीखिए। पहले क्या सीखना है आपको, ये सीखना है। देखिए मान लीजिए दोस्तों कोई वस्तु है सौ रुपए की, कितने रुपए की है, सौ रुपए की है, ठीक है। अब ये सौ रुपए की है, ध्यान दीजिएगा, कितने की है, सौ रुपए। चालीस परसेंट का छूट देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये साठ बटा सौ यानी साठ रुपए का हो जाएगा। फिर इस पे क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, सौ से सौ कटेगा, साठ का होगा ना, आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। फिर बीस परसेंट की छूट, ध्यान दीजिए, चालीस परसेंट फिर बीस परसेंट। अब इस पे क्या हुआ, बीस परसेंट का छूट दिया गया तो ये क्या हो गया, क्या अस्सी बटा सौ यानी इसका अस्सी परसेंट हो जाएगा, समझिएगा। दो छूट दिया गया। अब देखिए वस्तु कितने का पड़ रहा है, ध्यान दीजिएगा, ये सौ से सौ क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। ये दो जीरो है, दो जीरो ऊपर भी है कैंसिल, छह गुने आठ क्या हो गया दोस्तों, अड़तालीस का हो गया। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। अब यहां पे बहुत से स्टूडेंट 48 दे रहे हैं, 48 परसेंट, और जितने भी 48 परसेंट दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट गलत हैं, 48 परसेंट नहीं होगा। अभी पूरा देखे नहीं, 48 परसेंट आंसर दिए। यहां पे कह रहे हैं दोस्तों हम क्या माने हैं, ये सौ रुपए माने हैं, ये रुपए माने थे, ये भी क्या है, रुपए है। सौ रुपए की वस्तु दोस्तों कितने में हो गई, दो छूट देने के बाद अड़तालीस रुपए की हो गई। ध्यान दीजिएगा, अड़तालीस परसेंट आंसर नहीं होगा, मैक्सिमम स्टूडेंट अड़तालीस परसेंट देने लगे। क्यों ऐसी गलती क्यों कर रहे हैं, पहले सीखिए समझिए तो। अभी देखिए ना, अभी डायरेक्ट आंसर आएगा। चल देखिए, सौ रुपए की वस्तु कितने में हो गई, अड़तालीस में हो गई। तो छूट क्या हुआ दोस्तों बताइएगा, छूट का प्रतिशत क्या हुआ दोस्तों, छूट कितना का हुआ, छूट परसेंट बताइए। बावन रुपए का छूट, सौ माइनस अड़तालीस क्या होगा, बावन। बावन का छूट कितने का मिल रहा है, 52 का। किस पे मिल रहा है दोस्तों, सौ पे। परसेंट में पूछ रहा है, गुने सौ करेंगे, सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, 52 परसेंट होगा।
यहाँ पे सौ पे बावन मिल रहा है तो आप डायरेक्ट बोलेंगे बावन परसेंट। बावन परसेंट आंसर होगा, फिफ्टी टू परसेंट होगा। और स्टूडेंट क्या दे रहे हैं? फोर्टी एट परसेंट दे रहे हैं। सौ रुपए की वस्तु दोस्तों अगर आपको अड़तालीस रुपए में मिल रही है तो क्या आपको अड़तालीस रुपए के छूट मिल रहा है? घटाने नहीं आता, गलत बात है। ध्यान दीजिए, सौ रुपए की वस्तु आपको क्या अड़तालीस रुपए में मिल रही है, यहाँ पे हम रुपए माने थे, ध्यान दीजिएगा, ये सीखिए, यही गलती करते हैं। और ऑप्शन में क्या रहता है, अड़तालीस परसेंट भी रहता है। ये अड़तालीस रुपए की हो गई तो छूट कितने का मिला ये पूछ रहा है, यहाँ पे नेट छूट पूछ रहा है, यानी सिर्फ हम एक ही छूट दोस्तों दे दे बावन परसेंट का, तो ये डायरेक्ट अड़तालीस रुपए का हो जाएगा। क्वेश्चन समझिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, यहाँ पे अड़तालीस परसेंट नहीं बावन परसेंट होगा, बावन परसेंट। अब भी आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है, ध्यान दीजिए, अभी भी आप लोगों का आंसर आ रहा है अड़तालीस परसेंट, नहीं बावन परसेंट कमेंट करिए, फिर आगे बढ़ेंगे। पहले समझिए उसके बाद कमेंट करिए, नहीं आ रहा है तो फिर से समझाएंगे, कमेंट करिए एक बार, समझिए पहले एक बार अच्छे से आप सभी स्टूडेंट समझिए। हाँ, अब आप लोगों का आंसर आ रहा है बावन परसेंट, समझ में आया? हाँ, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो डायरेक्ट देखते हैं लास्ट में क्या आता है। कुछ स्टूडेंट यहाँ पे ऐसे हैं जो लास्ट में बस देखते हैं क्या आता है और उसी को आंसर मानते हैं। लास्ट में सब कुछ आया, जो आया वो आंसर नहीं होता, ये भी ध्यान दीजिएगा। हाँ, लास्ट में जो आया वो आंसर नहीं होता है। सौ रुपए की वस्तु थी, हम क्या किए, एक चालीस परसेंट का छूट दिए, फिर बीस परसेंट का छूट दिए, वो वस्तु अड़तालीस रुपए की हो गई। तो छूट कितने का हुआ दोस्तों, सौ से अड़तालीस हो गया बावन रुपए का। तो सौ पे छूट मिल रहा है तो हम डायरेक्ट बोल सकते हैं बावन परसेंट, या आप ऐसे कर सकते हैं बावन रुपए का छूट बटा किससे मिला है, सौ गुने सौ, सौ से सौ कैंसिल होगा, बावन परसेंट हो जाएगा। ऐसे भी कर सकते हैं। या आपको पता है दोस्तों सौ पे डायरेक्ट मिल रहा है बावन, तो बावन परसेंट बोल देंगे। ठीक है, उम्मीद करें आप सभी स्टूडेंट आप सही हैं, समझ में आप लोगों को आ रहा है। ठीक है, ध्यान दीजिए, इसके लिए एक और हम तरीका बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अभी एक और तरीका बता रहे हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का बावन परसेंट आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। अब ध्यान दीजिए, इसके लिए एक और तरीका है, इसके लिए एक और तरीका है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। हम आप लोगों को क्या बताए थे, ध्यान दीजिएगा, छूट परसेंट के लिए ध्यान दीजिएगा, छूट परसेंट के लिए एक फॉर्मूला भी होता है। क्या होता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, फॉर्मूला क्या होता है सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, x plus y plus x y, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, बटा में सौ, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, परसेंट। ठीक है, ये एक्स वाई वाला मेथड आप सबको पता होगा। ये कब लगाते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये कब लगाएंगे, जब आपको दो छूट निकालना हो। ठीक है, x plus y plus x y बटा हंड्रेड परसेंट ये लगाएंगे। ठीक है, तो ध्यान दीजिए, नेट छूट के लिए करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है तो हम यहाँ पे कर दे या यहाँ पे कर दे। तो ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, छूट परसेंट बराबर क्या होगा बताइएगा, एक्स की जगह पे क्या है 40 और वाई की जगह पे क्या है 20। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे छूट है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, छूट का मतलब क्या होता है दोस्तों, छूट का मतलब क्या होता है, कमी होता है। छूट का मतलब क्या होता है, कमी होता है। ध्यान दीजिए, हाँ अब बहुत से स्टूडेंट इस पे लगा के अलग आंसर देंगे, अलग आंसर नहीं देना है। छूट का मतलब क्या होता है, कम किया जा रहा है। अगर दोस्तों सौ रुपए पे आपको बीस परसेंट की छूट दी जा रही है तो क्या वो बढ़ेगा कि कम होगा, माइनस होता है। छूट का मतलब माइनस होता है, एकदम क्लियर रखना है। चालीस परसेंट की छूट का मतलब माइनस चालीस, बीस परसेंट छूट का मतलब माइनस बीस, और माइनस माइनस का गुना होगा तो क्या होगा, प्लस चालीस गुने बीस। यहां पे कॉन्सेप्ट है, यहां पे कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, अब आंसर आएगा। देखिएगा कुछ स्टूडेंट यहां पे कंफ्यूज हो गए होंगे, ठीक है। दो जीरो है, दो जीरो कैंसिल, माइनस चालीस माइनस बीस, यहां पे लिख देते हैं माइनस चालीस माइनस बीस प्लस चार दूना के आठ, ठीक है। माइनस चालीस माइनस बीस क्या होगा, माइनस साठ और प्लस आठ, ठीक है। ये क्या है दोस्तों, परसेंट में है, ये परसेंट में है, ये परसेंट में है। तो माइनस साठ प्लस साठ क्या होगा दोस्तों, माइनस फिफ्टी टू परसेंट। ये माइनस किसको प्रदर्शित करता है दोस्तों, छूट या हानि को, ठीक है। तो छूट क्या होगा दोस्तों, बावन परसेंट का हो जाएगा। अब समझिए, छूट का मतलब क्या होता है, लाभ होता है कि हानि होता है, ध्यान दीजिएगा। सौ रुपए की वस्तु, अगर आपके पास कोई वस्तु है दोस्तों सौ रुपए की, आप बीस परसेंट छूट दे दिए तो क्या आपको लाभ होगा? नहीं। छूट का मतलब क्या होता है, कमी, कम कर रहे हैं तो कम कर रहे हैं तो क्या होगा, माइनस लगेगा, माइनस माइनस, और इन दोनों का ये गुणा होता है तो माइनस गुने माइनस प्लस, ठीक है। ये समझिए, देख रहे हैं कितने स्टूडेंट समझे, समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ माइनस सिक्सटी प्लस एट, बहुत अच्छे। जितने भी स्टूडेंट का रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। समझिए यहाँ पे, यहाँ पे आप लोगों को समझना है। और ये दोस्तों जो फॉर्मूला होता है, ये जो फॉर्मूला होता है ये प्लस माइनस होता है, प्लस माइनस प्लस माइनस। जहां पे दोस्तों छूट या कमी बोलेगा वहां पे हम माइनस लगाएंगे, जहां पे छूट या कमी बोलेगा वहां पे माइनस लगाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। इतना आपको पेपर में नहीं करना है, ये तो हम आपको समझाने के लिए लिख दिए। जब आपको पता है दोस्तों छूट है तो माइनस चालीस माइनस बीस माइनस माइनस का गुना होगा प्लस चालीस गुने क्या होगा दोस्तों बीस बटा का क्या होगा सौ, दो बटा का सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये चालीस बीस माइनस साठ, और उसके बाद से दोस्तों क्या होगा प्लस साठ, तो माइनस क्या होगा दोस्तों, ये परसेंट में होता है, ठीक है। माइनस में क्या होगा दोस्तों फिफ्टी टू परसेंट, और माइनस दोस्तों किसको प्रदर्शित करता है, छूट या कमी को, ठीक है। तो आंसर क्या होगा छूट, ये छूट परसेंट क्या होगा फिफ्टी टू परसेंट, डायरेक्ट आंसर देते, ठीक है।
उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। समझिए, छूट को क्या करेंगे दोस्तों, माइनस में लिखेंगे, ठीक है। छूट का मतलब क्या होता है, कमी, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। हाँ, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन भी काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ये है, एक पुस्तक का अंकित मूल्य सौ रुपए है, बीस परसेंट चालीस परसेंट के बट्टा श्रेणी पर उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्या बोल रहे हैं दोस्तों, एक पुस्तक का अंकित मूल्य क्या है, सौ रुपए है, बीस परसेंट और चालीस परसेंट की बट्टा श्रेणी पर उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पे क्या बोल रहा है दोस्तों, यहाँ पे अंकित मूल्य एमपी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है दोस्तों, सौ रुपए दिया हुआ है, और इस पे discount का परसेंट दोस्तों क्या है, बीस परसेंट का एक discount है, और एक और क्या है दोस्तों, चालीस परसेंट का discount है। दो discount दिया जा रहा है श्रेणी पर, क्रमिक छूट दिया जा रहा है, विक्रय मूल्य पूछ रहा है, एसपी पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो एसपी क्या होगा, सौ रुपए पे कितने का छूट दिया जा रहा है, बीस परसेंट का पहले छूट दिया जाएगा तो क्या होगा दोस्तों, अस्सी बटा सौ ये हो जाएगा। फिर दोस्तों चालीस परसेंट का छूट दिया जाएगा तो सौ में से चालीस घटाएंगे, साठ बटा सौ। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट जरूर करिएगा। देखिए सौ से सौ कैंसिल, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। अब ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, ये जीरो से ये जीरो, आठ छह के अड़तालीस, एसपी बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा, फोर्टी एट। ध्यान दीजिए फोर्टी एट, आंसर क्या होगा, फोर्टी एट। हाँ आंसर क्या होगा बताइए, आंसर क्या होगा, फोर्टी एट। हाँ फोर्टी एट परसेंट ऐसे नहीं बोलिएगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, अंकित मूल्य सौ रुपए है, ये रुपए था तो ये भी रुपए में है, अड़तालीस रुपए हो जाएगा। उसका विक्रय मूल्य क्या होगा, अड़तालीस रुपए, ये रुपए है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये रुपए है तो ये भी क्या होगा, रुपए होगा। अड़तालीस परसेंट नहीं यहाँ पे बोलना है, जो बात रुपए में हो रही है तो रुपए में बताइए। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ अब कुछ स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो रहे हैं, यहाँ पे आप क्या बोल रहे हैं, बावन परसेंट। बावन परसेंट क्या बोल रहे हैं आप लोग, इसमें पूछ क्या रहा है प्रश्न में, प्रश्न आप लोग पढ़ते नहीं है। बावन परसेंट बोल रहे हैं कुछ स्टूडेंट। हाँ बावन परसेंट इसमें नहीं पूछा है, इसमें क्या पूछा है पहले बताइए, इसमें पूछा क्या है, बावन परसेंट आंसर देने लगे। यहाँ पे प्रश्न में पूछ कुछ और रहा है, आप बता कुछ और रहे हैं। एक पुस्तक का अंकित मूल्य क्या है, सौ रुपए, बीस परसेंट और चालीस परसेंट के बट्टे श्रेणी पर ध्यान दीजिएगा, उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। विक्रय मूल्य पूछ रहा है, ये नहीं पूछ रहा है कि कितना परसेंट का छूट दिया गया। यही तो आप लोगों में कमी है, पूछता कुछ और है, बताते कुछ और है। इतना सिंपल क्वेश्चन है फिर भी आंसर गलत आ रहा है। क्या हो रहा है यहाँ, विक्रय मूल्य पूछ रहा है, एसपी पूछ रहा है। यहाँ पे सौ रुपए दिया है मार्क प्राइस, दो छूट दिया जा रहा है तो कितने रुपए का हो गया, अड़तालीस रुपए का। ये अड़तालीस रुपए पूछ रहा है, आप बता रहे हैं बावन परसेंट का छूट। यहाँ छूट नहीं पूछ रहा है, बावन परसेंट सही है, ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे जो पूछ रहा है वो बताइए ना, अड़तालीस रुपए। यहाँ पूछ रहा है विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, विक्रय मूल्य क्या होगा, अड़तालीस रुपए।
यहाँ छूट नहीं पूछा है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए तभी समझ में आएगा, वरना नहीं समझ में आएगा। हाँ यहाँ पे सीखिए समझिए, एक्स वाई वाले मेथड से करते तो माइनस बीस माइनस चालीस, ध्यान दीजिए अभी देखिए समझा रहे हैं आप लोगों को, माइनस बीस माइनस चालीस माइनस माइनस प्लस बीस गुने चालीस बटा का क्या होगा, सौ होगा। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, माइनस बीस माइनस चालीस माइनस क्या होगा सिक्सटी और प्लस एट, तो ये क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, तो ये माइनस क्या होगा फिफ्टी टू परसेंट। ये क्या यानी कि छूट अगर पूछता दोस्तों तो हम बताते बावन परसेंट, तो यहाँ पे पूछ रहा है विक्रय किया, क्या बोल रहा है विक्रय मूल्य, तो सौ रुपए पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, सौ रुपए पे अगर हम बावन परसेंट का छूट दे दे तो क्या होगा दोस्तों बताइएगा, सौ रुपए पे बावन परसेंट का छूट दे दे तो क्या हो जाएगा, अड़तालीस रुपए हो जाएगा। यानी सौ में से डायरेक्ट क्या करेंगे, बावन परसेंट माइनस करेंगे, रुपए में आंसर देना है, अड़तालीस रुपए आंसर देंगे, बावन परसेंट नहीं। अगर यहां पे पूछता छूट का प्रतिशत कितना रहा तो हम आंसर देते बावन परसेंट, ठीक है। तो ये बावन परसेंट है, यानी कि सौ पे दोस्तों आपको बावन परसेंट का छूट मिल रहा है, तो सौ का क्या हो जाएगा दोस्तों, अड़तालीस परसेंट, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सौ रुपए का वस्तु क्या हो जाएगा, अड़तालीस रुपए में मिलेगा। ये अड़तालीस रुपए आंसर होगा। उम्मीद कर रहे हैं आप, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, अब जितने भी स्टूडेंट अड़तालीस रुपए आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट सही है, उम्मीद कर रहे हैं समझ गए बहुत अच्छे से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न को पढ़िए समझिए, पूछ क्या रहा है वही आपको बताना है, अपने मन से कुछ नहीं बताना है, जो प्रश्न में पूछ रहा है वही बताइए, ज्यादा कुछ नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर आपको क्या सेवन करा दिए ना, ध्यान दीजिए दो सेकेंड। हाँ क्वेश्चन नंबर आपका सेवन हो गया, ठीक है। हाँ उसका विक्रय मूल्य। अब देखिए question number eight, question number eight देखिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अच्छे से देखिए, दिमाग को एकदम शांत करके देखना है, ठीक है। दिमाग को एकदम शांत करके देखिए, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं, सभी एग्जाम ओरिएंटेड है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो अच्छे से आप लोगों को क्या देखना है, देखना है। हाँ ध्यान दीजिए, क्वेश्चन ये है दो हजार रुपए पर बीस परसेंट छूट और दस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूटों में अंतर क्या होगा। ध्यान दीजिए, पहले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन को पहले समझिए। देखिए दो हजार रुपए की कोई वस्तु है, उस पर बीस परसेंट छूट, और ध्यान दीजिए कह रहे हैं दस परसेंट एवं दस परसेंट की दो क्रमिक छूटों में अंतर क्या होगा। एक छूट इस पे दोस्तों क्या दिया जा रहा है, बीस परसेंट का। उसके बाद दोस्तों दो ही हजार रुपए पे अगर दस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट दे दे तो इसमें कितने रुपए का अंतर होगा ये पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, इसमें कितने रुपए का अंतर होगा ये पूछ रहा है। तो ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है। मान लीजिए दोस्तों दो हजार रुपए की कोई वस्तु है, कितने की है दोस्तों, दो हज़ार रुपए की वस्तु है। इस पे 20 परसेंट की छूट दीजिए, 20 परसेंट की छूट देंगे तो क्या हो जाएगा, 80 परसेंट हो जाएगा, यानी 80 बटा सौ, ठीक है। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ये वाले ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, आठ दूना के सोलह, दो ज़ीरो है सोलह सौ रुपए। कितने की हो गई दोस्तों, ये सोलह सौ रुपए। ध्यान दीजिएगा, ये जितना भी हम निकाल रहे हैं ये रुपए में आ रहा है, ध्यान दीजिए ये रुपए में आ रहा है, ठीक है, ये रुपए में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी समझिएगा। अब इधर क्या कह रहे हैं दोस्तों, और 10 परसेंट दस परसेंट दो क्रमिक छूटों के में अंतर क्या होगा। अगर दो ही हजार रुपए की वस्तु हो दोस्तों, हम इस पे दो छूट दे, 10 परसेंट और 10 परसेंट, ध्यान दीजिएगा, तो क्या होगा, नब्बे बटा सौ, ध्यान दीजिए, गुने क्या होगा, नब्बे बटा सौ। अब इन दोनों में अंतर पूछ रहा है, तो बहुत से स्टूडेंट बोलते हैं जीरो परसेंट, कुछ कोई नहीं, ध्यान दीजिए, जो जीरो बोलते हैं ना वही गलत होते हैं, ध्यान दीजिए। ये 10 परसेंट दस परसेंट का मतलब ये नहीं होता कि दोनों को जोड़ दीजिए। आप जाते होंगे मॉल वगैरह में या कहीं मार्केट में तो लिखा होता है ten percent plus ten percent off, इसका मतलब ये नहीं होता है दस परसेंट दस परसेंट बीस परसेंट ऑफ, नहीं, ऐसा नहीं होता है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो जीरो है, एक दो कट गया, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। यहाँ पे क्या है दो, दोस्तों, दो जीरो ये भी है, दो जीरो कैंसिल, नौ नौ इक्यासी दुना के दोस्तों क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए एक सौ बासठ और जीरो सोलह सौ बीस हो गया। ध्यान दीजिए, ये देखिए सोलह सौ था, ये सोलह सौ बीस हो रहा है, तो क्या हो रहा है दोस्तों, छूटों में अंतर क्या होगा बताइए, बीस रुपए का। कितने का अंतर होगा, बीस रुपए का। देखिए डायरेक्ट बीस परसेंट का छूट मिला तो सोलह सौ हो गया, आज जब दस परसेंट दस परसेंट का मिल रहा है तो सोलह सौ बीस हो रहा है। समझ में आया? अब आप लोगों के समझ में आ रहा होगा। तो आंसर क्या होगा, बीस रुपए। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट बीस रुपए आंसर कर रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बीस परसेंट नहीं, छूटों में अंतर पूछ रहा है, हाँ छूटों में अंतर पूछ रहा है, हाँ सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, क्या होगा, बीस रुपए होगा, हाँ बीस रुपए होगा, बीस परसेंट आंसर कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, बीस रुपए, ध्यान दीजिए, क्योंकि हम सब क्या माने थे, रुपए में माने थे, हम सब क्या माने थे, रुपए में माने थे। बहुत अच्छे, हाँ क्या होगा, बीस रुपए होगा। अभी हम आपको फॉर्मूला से भी बता रहे हैं, पहले ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, हाँ ट्रिक बताएँगे, पहले देखिए। हाँ निवल, जो निवल छूट था, नेट छूट था, कहने का मतलब था, जो पिछला क्वेश्चन आपके पिछला का पिछला था, निवल जो नेट छूट था उसका मतलब क्या होता था, नेट छूट का मतलब दोस्तों दो छूट न देके सिर्फ एक ही छूट दिया जाए, एग्जैक्ट एक छूट दे दिया जाए तो क्या होगा, ठीक है, हाँ ध्यान दीजिए, इसमें क्या होगा, बीस रुपए, ठीक है, चलिए अभी हम आप लोगों को बताते हैं, ध्यान दीजिए कैसे सॉल्व करना है। ये तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए। ये क्या था, दो हजार रुपए पर 20 परसेंट की छूट, 20 परसेंट की छूट दिया गया 1600, और 10 परसेंट दस परसेंट की दो क्रमिक छूटों में अंतर पूछ रहा है, तो 2000 पे 10 परसेंट दस परसेंट की दो छूट दिए, ध्यान दीजिए 10 परसेंट दस परसेंट की दो छूट दिए तो क्या हो गया, 1620 हो गया। तो छूटों में अंतर क्या हो रहा है दोस्तों बताइए, तो बीस रुपए का अंतर हो रहा है। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। अभी एक और तरीका बताते हैं, ध्यान दीजिए। एक छूट क्या है दोस्तों बताइएगा, एक छूट क्या है 20 परसेंट का है, और दो क्रमिक छूट है 10 परसेंट दस परसेंट, तो माइनस दस, ध्यान दीजिए एक्स वाई वाला मेथड आप सबको पता होगा, एक्स प्लस वाई प्लस क्या होता है एक्स वाई, एक्स वाई बटा सौ परसेंट, ये होता है ना छूट परसेंट का, एकल छूट या डायरेक्ट निकालने के लिए दो के लिए, तो माइनस दस माइनस दस माइनस दस यानी ये प्लस हो जाएगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से पहले देखिए, छूट है ना दस परसेंट दस परसेंट की, तो माइनस दस प्लस के, ध्यान दीजिए फिर एक और छूट है तो माइनस दस फिर माइनस माइनस प्लस दस गुने दस बटा का क्या होगा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, माइनस दस माइनस दस क्या होगा दोस्तों माइनस बीस और प्लस ये एक गुने एक, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बताइए सभी स्टूडेंट, ये इस परसेंट में है, ठीक है, तो क्या होगा दोस्तों माइनस उन्नीस परसेंट, ठीक है, ध्यान दीजिए। और ये क्या था बीस परसेंट का छूट था, ध्यान दीजिएगा ये क्या था दोस्तों बीस परसेंट का छूट था, ठीक है, ये बीस परसेंट, तो दोनों के बीच अंतर क्या होगा दोस्तों बताइएगा, हाँ दोनों के बीच अंतर क्या होगा, ये 19 परसेंट है छूट, ये 20 परसेंट, तो एक परसेंट का क्या होगा अंतर होगा, ठीक है, एक परसेंट का अंतर का मतलब क्या होगा दोस्तों 2000 का, ध्यान दीजिएगा 2000 का आप एक परसेंट निकाल लीजिए, बीस रुपए आएगा। क्या आएगा दोस्तों बीस रुपए आएगा। समझिएगा सभी स्टूडेंट अच्छे से समझिए, नोट आप लोग जरूर करिए, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। देखिए मॉल वगैरह में आप जाएंगे या कहीं मार्केट में जाते हैं, अगर वहां पे 10 परसेंट प्लस टेन परसेंट लिखा है तो इसका मतलब होता है 20 परसेंट नहीं, उसका मतलब होता है 19 परसेंट, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। वैसे यहाँ पे आप लोगों को डाउट एक भी परसेंट की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारी चीजें हम एकदम बेसिक से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर करते हुए चल रहे हैं। बस आप लोगों को तैयारी करना है, मन लगा के पढ़ना है। और साथ ही साथ अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों को बता दें, एग्जाम की संपूर्ण तैयारी हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए कराई जा रही है SSC MAKER के ऐप पे। तो आप सभी लोग SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। हम आपको बता दें, अगर आप SSC CGL 2022 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आरएम बैच चल रहा है, SSC GD 2022 के लिए फौजी बैच चल रहा है, SSC CHSL 2022 के लिए आपके लिए चल रहा है श्योर सिलेक्शन बैच, SSC MTS 2022 के लिए भी श्योर सिलेक्शन बैच चल रहा है। तो इन सभी एग्जाम की तैयारी या अन्य किसी अन्य एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी SSC MAKER ऐप पे क्लासेस चल रही हैं और सभी की सभी जो भी क्लासेज होती है SSC MAKER के ऐप पे वो जीरो लेवल से, बेसिक से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है और कम फी में आप लोगों को बेहतर कंटेंट दिया जा रहा है जिसे आप पढ़ के 100% अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो मैथ्स के लिए भी क्लासेस एकदम बेसिक से चली हुई है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लासेस चली हुई है स्पेशल बैच, जिसमें आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की सभी आपकी जो सिलेबस में सब्जेक्ट है पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया है। और हम आपको बता दें, अगर आप कंप्लीट मैथ और रीजनिंग की कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी चला हुआ है SSC MAKER के ऐप पे। और हम आपको बता दें, SSC MAKER का आप सभी लोग एग्जाम प्रिपरेशन जो ऐप है इसको आप सभी लोग क्या करेंगे, पहले तो आप लोग Download कर लेंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में और इससे जुड़ जाइए। और आगामी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करेंगे तो आप एक बार ऐप पे विजिट करेंगे, देखेंगे उन सभी एग्जाम की बहुत ही शानदार तरीके से और जबरदस्त टीम के साथ आपकी तैयारी कराई जा रही है। तो आप लोग क्या करें, अभी SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिए, जुड़ जाइए और मन लगा के तैयारी करिए और अपना सिलेक्शन 100% सुनिश्चित करिए। Thank you.